नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निकंज पारिक और आप देख रहे हैं आपका चैनल Interior Dost। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आग के बारे में। आग लगा नहीं रहे हैं, मतलब ऐसे आग जो है एक बहुत ही खतरनाक चीज है। आग और पानी से बच के रहना चाहिए, इसको मजाक में नहीं लेना चाहिए। दिखने में ऐसे ही हूँ दोस्त जैसी दिखती है कभी कभार जब छोटे रूप में होती है, लेकिन जैसे ये विकराल रूप धरती है, पानी भी अगर विकराल रूप धर, धरता है तो बहुत रिस्की हो जाता है। उसी तरीके से आग जो है बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। तो इसको जब ये छोटी हो, जब ये स्टार्ट हो, उसी टाइम कंट्रोल कर लेना बहुत ज़रूरी है। उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें क्लास आग को अलग-अलग क्लासीफाई करना चाहिए। अ, मतलब जानकारी की कमी की वजह से क्या होता है कि हम क्या, हमको क्या लगता है कि आग जो है उसको बुझाने के लिए पानी ही डालना है, मतलब आग है तो पानी डाल दो आग बुझ जाएगी, ऐसा नहीं है। उसके बारे में बात करते हैं। तो इसमें क्या है, अलग-अलग क्लास की fire है। जैसे class A fire, A class नहीं, क्लास ए fire जो है वो आप ऐसे समझ लीजिए जो साधारण आग ऐसे मान लेते हैं, जैसे लकड़ी हो गई, कपड़ा हो गया, प्लास्टिक हो गया, पत्ते हो गए, गार्बेज हो गया, इनमें जो आग लगती है जो जल्दी जल्दी लग जाती है, इसको हम क्लास ए fire मान सकते हैं। और क्लास ए fire को बुझाने के लिए पानी यूज में लिया जा सकता है। पानी यूज करते हैं अगर आप ये जो आग लग गई, जैसे किसी कपड़े में आग लग गई या लकड़ी में आग लग गई, कभी पत्ते में आग लग गई या किसी गार्बेज में आग लग गई, उसमें आप पानी डालोगे तो वो जो आग है वो बुझ जाएगी, कम हो जाएगी। लेकिन अगर किसी दूसरे तरीके की आग में आपने पानी डाल दिया तो वो आग में घी डालने जैसा काम भी कर सकती है, वो ऑक्सीजन एक्सट्रैक्ट करके और ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि पानी में ऑक्सीजन भी होता है। अब बात करते हैं क्लास बी fire की, जो कि बहुत खतरनाक आग होती है। वो होता है flammable liquids, kerosene, diesel, alcohol, petrol, जो भी ऐसा ऐसा लिक्विड आइटम जिसमें आग लग सकती है उसे हम क्लास बी fire बोलते हैं। और इसको बुझाने के लिए एक ऑक्सीजन ब्लॉकर, मतलब ऑक्सीजन उसको न मिल पाए उसका एक फोम टाइप का कोई प्रोडक्ट स्प्रे किया जाता है, fire extinguisher यूज में लिया जाता है, जिसे हम बी क्लास extinguisher कह सकते हैं। वो यूज करने से ये fire control होती है। अगर इसमें आप पानी डालेंगे तो हो सकता है कंट्रोल नहीं हो, बट अगर ये जो डेजिग्नेटेड fire extinguisher यूज करते हैं तो क्लास बी fire को कंट्रोल जल्दी किया जा सकता है। इसमें कार्बन डाइऑक्साइड को भी स्प्रे करके ये वाली fire control की जा सकती है। और जो fire इंजीनियर्स हैं इन्होंने अलग-अलग एडवांस प्रोडक्ट्स बनाए हुए हैं जो क्लास बी fire को कंट्रोल कर सकती है। तो जब आप कभी fire extinguishers लगे हुए देखें कहीं पे भी, तो उसमें आप देखिएगा कि वो किस किस तरीके की आग बुझाने में सक्षम, उसमें लिखा हुआ होगा ए बी सी डी, इस तरीके से कोडिंग दी हुई होती है। और उसमें भी कलर कोडिंग अलग होती है, कोई लाल कलर का होता है, कोई नीले कलर का होता है, कोई काले कलर का होता है कंटेनर, जिससे कि अलग-अलग तरीके की आग को बुझाने के लिए अलग-अलग तरीके के extinguisher की जरूरत पड़ सकती है अंडर स्पेशल, जहां पे ये बहुत ज्यादा तादाद में अगर प्रोडक्ट यूज किया जा रहा है तो उसी प्रोडक्ट को बुझाने के लिए उसी तरीके के fire extinguisher की जरूरत पड़ती। अब बात करते हैं class C type of fire, वो है फ्लेमेबल गैसेस, जैसे पहले हमने बात करी बी में तो फ्लेमेबल लिक्विड्स है, ये फ्लेमेबल जो गैसेस है उसमें जो आग लगती है उसे क्लास सी fire कहते हैं। तो जो क्लास सी fire है उसको बुझाने के लिए ड्राई केमिकल्स और अलग-अलग तरीके के ये जो ना सूखे केमिकल्स स्प्रे करने पड़ते हैं, जिससे कि ये आग पे कंट्रोल किया जा सकता है। इसको ए और बी जो कैटेगरी के जो fire extinguishers है उसमें से ए तो शायद हो सकता है बिल्कुल भी काम नहीं करे, बी थोड़ा बहुत काम कर सकता है, लेकिन इसके लिए specially designated C C category की fire के fire extinguishers काम में लिए जाते हैं। क्लास डी में मतलब सरप्राइजिंगली ऐसा है कि कुछ मेटल्स भी हैं जो आग पकड़ लेते हैं, जलते हैं। तो उन मेटल्स को कंट्रोल करने के लिए आ, पानी यूज में नहीं लिया जा सकता, उसको कंट्रोल करने के लिए अलग तरीके के fire extinguishers काम में लिए जाते हैं। तो ये जो मेटल जब जल, जलते हैं ना, तो ये मतलब ऐसा नहीं कोई आग लग जाती है, बहुत हैवी टेम्परेचर क्रिएट कर देते हैं। तो इसके कांटेक्ट में आते ही कोई दूसरी चीज होगी तो वो बहुत तेजी से जलेगी। तो ये जो मेटल्स जब जलते हैं समझ लीजिए, या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जब गर्म हो जाते हैं, तो इसमें इस तरीके के केमिकल या इस तरीके की चीजें स्प्रे करनी पड़ती है जिससे इसका टेम्परेचर बहुत तेजी से रिड्यूस हो। अब आती है class E type of fire, जो कि इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स में लगती है। इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स में लगने वाली आग को class E type of fire बोलते हैं, और class E type of fire को कंट्रोल करने के लिए अलग तरीके के fire extinguishers आते हैं जो कि इसको ज्यादा सक्षमता से बहुत एफिशिएंटली इसको बुझा सकते हैं। अब क्या है, जैसे सपोज मान लीजिए आपने कोई इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में आग लगी, अब आपने उसमें पानी डाला, तो वो जो पानी है ना वो भी करंट ट्रेवल करके जो बुझा रहा है उसको नुकसान दे सकता है, या उतनी इफेक्टिवली वो आग बुझे नहीं। प्लस जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, अगर आपने उसमें पानी डाल दिया तो वो थोड़ा बहुत जो खराब होने वाला उसकी जगह वो पूरा ही बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा। तो क्लास ई टाइप के जो fire है उसको बुझाने के लिए अलग तरीके के fire extinguisher आते हैं। ये जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स के जो आग बुझाने के जो केमिकल या जो भी fire extinguisher होता है वो मेरे हिसाब से गैसियस ज्यादा होता होगा, ताकि वो कोई रेसिड्यू या कोई ऐसी चीज वो चिपचिपा कोई प्रोडक्ट उसमें नहीं छोड़े, ताकि वो इक्विपमेंट जितना उसमें डैमेज हुआ हो उतना ही डैमेज हो और वो जल्दी से आ, मतलब आग जो है वो आगे फैले नहीं और बुझ जाए, ऐसा उस extinguisher की प्रॉपर्टीज होती है। फिर आता है क्लास एफ fire, या उसको के, के टाइप fire भी बोलते हैं, अलग-अलग जो स्टैंडर्ड्स क्रिएट करे किए गए हैं। ये जो क्लास एफ टाइप की जो fire होती है वो कुकिंग ऑयल्स हो गया, घी हो गया, फैट, इनमें जो आग लगती है इसको बुझाने के लिए ये के type of fire extinguishers काम में लिए जाते हैं। ये कुछ वेट केमिकल्स होते हैं, मतलब गीला केमिकल होता है जो ये जो घी, तेल, इनमें जो आग लगती है इनके बुझाने के काम में आता है। तो ये जो वीडियो बनाने का जो रीज़न था वो रीज़न ये है कि कहीं पे भी आग लगे वहाँ पे हमें पानी नहीं डालना है। जहाँ पे पानी से आग बुझ सकती है वहाँ तो हम पानी डाल सकते हैं, जहाँ पे पानी डालने से कोई बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला नहीं है या कहीं-कहीं पे उल्टा नुकसान हो जाए, इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। तो fire extinguisher में कलर कोडिंग भी अलग-अलग होती है, कोई लाल कलर का होता है, इसके बारे में हम किसी अगले वीडियो में बात करेंगे। अगर आप नीचे कमेंट में लिखेंगे कि इसके बारे में भी वीडियो बनाना है तो उसके बारे में भी वीडियो बनाएंगे और उसकी भी जानकारी आप लोगों के साथ साझा करेंगे। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक दे देना, इधर कहीं पे होगा बटन, और कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो इधर एक सब्सक्राइब का बटन है वो दबा देना। सब्सक्राइब करने से क्या चैनल थोड़ा ग्रो करता है और अच्छा भी लगता है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको सही लगे तो। और बाकी सारी चीज़ें सब ठीक है, आग को, आग से बच के रहिए, पानी से बच के रहिए और एक्सरसाइज कीजिए, पैदल चलिए, अपने शरीर को फिट रखिए, ढंग का खाना खाइए, ऊट पटांग खाना मत खाइए, स्वस्थ रहिए और दुनिया के सबसे प्यारे दोस्त सब, जय हिंद।